हेलो बच्चों आज हम पढ़ेंगे क्लास 11 बाइलोजी का चाप्टर 2 जो की है बिलोजिकल क्लासिफिकेशन तो पिछले चाप्टर में चाप्टर 1 में हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा था लिविंग अर्गानिजम्स क्या होते हैं तो आज हम उनको डिटेल में पढ़ेंगे क क्लासिफाइ कैसे करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों क्या होता है मैंने आप को फरस्ट चाप्टर में बताया था क्लासिफाइध करना मतलब चीजों को इस तरीके से रखना कि हमार को future reference के लिए आगे पढ़ने में आसानी हो तो शुरुवात के टाइम से बहुत सारे तरीके अपनाए गए हैं classify करने के इन organisms को Aristotle जो था एक scientist था उनका बहुत ही एक earliest attempt था to classify the organisms on scientific basis कि कुछ ऐसे characteristic हों जिसके बेस्ट पे हम इनको classify कर सके तो वह scientific होने चाहिए तो उन scientific में क्या था जैसे की morphological characters लिए उन्होंने इस तरह से trees shrubs herbs इनको classify करेंगे ठीक है और animals है तो उसके अंदर उन्होंने red blood का concept ले लिया कि जिस animals के अंदर red blood है और जिनके अंदर नहीं है तो Aristotle का तो simple concept था classification का सबसे widely accepted जो concept था वो careless linear खाता जिन्होंने क्या दिया two kingdom system of classification यह बहुत important है बच्चों paper में आता भी है और उनके two kingdom क्या थे plantae और animalia first chapter में हमने पड़ा था कि kingdom क्या होता है सबसे highest division highest unit of classification है तो प्लांटे मतलब plants इसमें सारे plants आ जाएंगे तो उसके बाद आगे sub categories बनेंगी और animalia जो है उसमें animals आ जाएंगे और आगे फिर sub categories बनेंगी अब इसमें problem क्या थी कि this system did not distinguish between the eukaryotes and prokaryotes unicellular and multicellular organisms and photosynthetic green alien non photosynthetic fungi organisms यह drawback था linear scale classification system का तो plants and animals का classification तो easy था मगर इन चीज़ों को classify करना मुश्किल था तो फिर क्या किया गया इस two kingdom classification को आगे बढ़ाये गया अच्छा उससे पहले आगे बढ़ने से पहले कि इसको कैसे आगे बढ़ाये गया जो characters लिए जाते हैं classify करने के लिए वो क्या होते हैं जैसे कि cell का structure क्या है उसकी basic gross morphology क्या है उसकी nature of wall क्या है mode of nutrition क्या है habitat क्या है methods of reproduction क्या है evolutionary relationship क्या है उसमें जो changes है with time to time वो क्या आए है तो ये सारे characters बच्चों आपको बता होना चाहिए ये भी paper में पूछे जाते हैं कि किस basis के उपर organisms को classify किया जाता है ठीक है बच्चों तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब two kingdom concept के बाद क्या आया क्योंकि वो incomplete था, inadequate था classify करने के लिए तो सबसे major five kingdom आया उसके बाद three kingdom भी आया था वो भी इतना जादा नहीं चला जिसमें आर्की बेक्तिरिया भी इंट्रूट किया गया था तो सबसे most widely accepted जो है वो अटिकर साइंटिस्ट का five kingdom classification concept है इसमें भी देखो characteristics वही लिए गए है cell type क्या है, cell wall कैसी है, nuclear membrane है की नहीं है, body की organization कैसी है और mode of nutrition कैसा है, ये table आपके mind में होनी चाहिए, अब देखें five kingdom's के नाम क्या थे, सबसे छोटा monora, फिर protista, फिर fungi, फिर plant और फिर animalia जब हम left से right जा रहे हैं तो ये evolution जादा हो रहा है, ये जादा highly evolved organisms हमें मिल रहे हैं, देखें, ये prokaryotic है, single cell है, simple organism है protista में अब थोड़े से eukaryotic हो गए, fungi भी थोड़ा highly evolved हो गया, eukaryotic हो गया, प्लांटे में plants आपको पता highly eukaryotic हो गया animalia भी सबसे जादा eukaryotic हो गयाने समय है, उसके बाद cell wall कैसी है, monora की जैसे bacteria आ जाते हैं इसके अंदर, इनके examples भी आपको पता हो नहीं चाहिए monora की non-cellulose होती है, cell wall नहीं होती है, उसमें polysecrides और amino acids होते है protesta की cell wall कैसी होती है, कुछ के अंदर present होती है, कुछ में नहीं होती है फंजाए की cell wall की खास बात है कि उसमें kitein होता है, यह important है बच्चों प्लांटे की cell wall, cellulose होता है, आपको पता है cellulose खाते हैं, हम जैसे रफिच खाते हैं, कोई भी salad खाई, उसमें cellulose है animals में cell wall absent होती है, यह तो हम 9th से पढ़ते आ रहे हैं, कि plants में cell wall present है, animals में cell wall absent है उसके बाद nuclear membrane, monara में तो होती ही नहीं है, evolved ही नहीं है, protesta में होती है, fungi में भी होती है plants में भी cell wall, cell membrane होती है, उसको हम cell membrane या nuclear membrane कह लेते हैं, और animalia में भी present होती है तो मौनरा में एपसेंट होती है अब बॉडी और्गनाजेशन मौनरा का कैसा है सिंगल सेल्ड है एक सेलूलर ही है फ्रोटिस्टा भी कुछ हद तक सेलूलर ही है उसके बाद फंजाय जो है वो कैसा है मल्टी सेलूलर हो गया प्लांट में टिशू और ऑरगन लेवल पे चला गया और अनिमेलिया टिशू और्गन और्गन सिस्टम यह हमने नाइन टेंथ में पड़ा है यह अपना खाना खुद बना लेते हैं बैक्टेरिया है अग चाहे तो केमिकल्स की मदद से बना लेंगे तो कीमो संथेटिक किलाएंगे अगर इनमें फोटो संथेटिक प्रोटिस्टा जो है वह फोटो ऑटोट्राफिक भी हो सकता है और हेटोट्राफिक भी हो सकता है फंजाई जो है वह आटोट्राफिक नहीं होती क्यों नहीं होती क्योंकि उसमें फोटो संथेटिक पिगमेंट एपसेंट होता है वह हमेशा हेट्रोट्राफिक होती है चाह अनिमेलिया हमें पता है हम अपना खाना खुद जो है नहीं बना सकते दूसरों पर डिपेंडेंट है इसलिए हम क्या है है हेटरो ट्रॉफिक अब इसमें कैटेगरीज हैं होलोजोईक और सैप्रो फिटिक यह हम आगे और जब डिटेल में नीत की त्यारी करेंगे तब हम उस में लिए क्या क्या चीजे लिए वह आपको इसमें समझा दी है मैंने सारी और इन सबके एक्जांपल्स आपको पताना चीए मौनिरा जो है उसका एक्जांपल है वेक्टीरिया प्रोटिस्टा के अंदर पैरामीशियम फंजाए में जैसे कि हम यह फंगस होती है हमारी ब्र ब्रिवान साजाएंगे हर्ब श्रब्स ट्रीज ठीक है राइओ फाइट स्टेरीडोफाइज जिम्नोस्पर्म अंज्योस्पर्म और अनिमेलिया में एनिमल्स इतने भी है वह आ चाहिए तो एक्जांपल्स आपके सबको सबके एक्जांपल्स जो है वह पता होने चाहिए इसके अंदर वही सारी डेटेल लिखी हुई है जो मैंने अभी आपको उसके अंदर पूरी समझा दिया अब सबसे पहले आते हैं हम डेटेल में और पढ़ने किंग्डम मॉनरा इसमें बैक्टीरिया सोल मेंबर होता है यह मोस्ट अमंडन्ट माइक्रोग्यानिजम है हर स्प्रीम हैबिटाइट्स में भी प्रेजन होते हैं जैसे कि हाट स्प्रिंग डेजर्ट स्नोर डीप उशन्स तो इनका करेक्टर स्टिक है कि इनकी सेलवाल रिजिट होती है कि यह ऐसी हार्श कंडिशन में भी पाए जाते हैं अब चार काटेगरी में बेक्टीरिया को डि यह देखिए रॉड्स हैं यह क्यों है से माइक्रो स्कोप में ऐसे ही दिखते हैं जब अपने कॉलेज में जाओगे और आप देखोगे तो आपको यह ऐसे ही दिखेंगे और इवन अगर आप अपनी लाब में पीस पर प्राक्टिकल करोंगे स्टेंड डालके तो आपको मा इब्रियम कॉमा शेप्ट होता है यह देखिए यह कॉमा है और एक स्पाइरल है स्पाइरल शेप्ट है यह स्पाइरल होते हैं मैगी के नूडल जैसे तो यह चार जो हैं यह डाइग्राम के साथ आपको बेक्टीरिया की काटेगरीज विद्धर शेप्स पता होने चाए है फिगर 2.1 बेक्टीरियो और डिफरेंट शेप्स उसके बाद अब इसमें कुछ सब काटेगरीज हैं बेक्टीरिया में सबसे पहले है आर्की बेक्टीरिया इनका करेक्टरिस्टिक क्या है कि यह मोस्ट हार्श हबिटाट्स में पाए जाते हैं जैसे कि एक्स्ट्रीम हबि हाट स्प्रिंग में जो पाए जाते हैं थर्मो एसीडोफाइल्स कहते हैं और जो मवाशी एडिया में पाए जाते हैं उन्हें मिथनोजन कहते हैं क्योंकि वहां पे मिथेन गैस बहुत ज़्यादा होती है तो वह मिथेन को अपना एक फूड का सोर्स जूज करके कीमो सब्सक्राइबरी ऑल सिंहां करें उनकी सैंटा लिए आजेन मिथेन के धिक निमा गंती हरा था काओ गाए बहूती है और वहांपर क्या बंती है मिथेन बंती इन बनौनकर बंती है बायो गास्ति from the dung of these animals ठीक है बच्चों ये था और्ची बैक्टीरिया अब आते हैं यू बैक्टीरिया पे थाूसंड्स ओस्ट यू बैक्तीरिया हैं यू बैक्टीरिया भी खेते हैं क्योंकि इन में ट्रू करेक्टीरिया के पाए जाते हैं एक Colorado हो गया और इसमें जो सब कारटेघरीया जैसे साइनो बैक्टीरिया को इसमें क्लorophyil होती है और आपको पता है ンダे भी फोटा संत़ेति है तो अयुक्ष की तरह ही होती है इसलिए इसको photosynthetic autotroph कहते हैं तभी तो पांच kingdom मना है क्योंकि algae भी photosynthesis कर रहे हैं प्लांट भी photosynthesis कर रहे हैं पर इनको एकठे नहीं रखा जा सकता इनको अलग अलग रखे हैं उसके बाद कुछ organisms हैं यह example है algae का नॉस्टॉक और एनबीना इनके अंदर specialized cells होते हैं जिने हम heterocyst कहते हैं यह क् atmospheric nitrogen को fix करते हैं chemo synthetic autotrophic bacteria क्या करेंगे नाम से पता चल रहा है chemo synthesis करके अपना खाना खुद बनाएंगे यह chemo synthetic autotroph है heterotroph नहीं है तो यह nitrates, nitrites, ammonia इन सब को use करते हैं energy production के लिए मतलब अपना खाना बनाने के के और इनका nature में भी बहुत रोल है recycling nutrients करते है nitrogen, phosphorus, iron and sulfur और यह example है नॉस्टॉक का इसी तरहां का microscope में नॉस्टॉक दिखता है बच्चों यह देखिए यह special cell है heterocyst इसके आसपास यह चमकने वाली जिल्ली है जो इसको protection देती जिसे हम mucilaginous sheet होते हैं next है heterotrophic bacteria अब यह क्या होगा यह दूसरों पर dependent होगा अपने खाने के लिए तो यह क्या है decomposers है इनका human के अंदर भी human के लिए भी बहुत important रोल है जैसे की दही बनता है milk दूद से antibiotics बनती है nitrogen fixing होती है roots में उसके बाद यह तो इनका useful काम था और कुछ unuseful काम क्या है कि यह बिमारिया करते है pathogen होते हैं cholera, typhoid वगएरा तो यह सारे hetero-trophic bacteria में आते हैं बैक्टीरिया बच्चों single cell reproduce कैसे करता है fission मतलब एक cell का दो में तूट जाना अन-favorable condition में sports बन जाते हैं और जैसे conditions favorable आती है sexual reproduction से फिर से ही अपने आपको recover कर लेते हैं यह देखिए अंदर cell membrane है बाहर cell wall है और यह अंदर nucleoid है DNA है not a proper DNA बट इट्स नूप्लियोइड mycoplasma ऐसे organism है जिन में cell wall नहीं होती और यह smallest living cells है and they can survive without oxygen यह बचो नीट के point of view से बहुत important है तो आपको यह mind में रखना है तो यह हो गया bacteria अब आते हैं kingdom protesta पर तो kingdom protesta जो है वो single-celled eukaryot है bacteria single-celled prokaryot थो यह single-celled eukaryot boundaries defined नहीं है इसमें आगे हम इसमें chrysophyte, dinoflagellate, ugeloids, slime moles और protozoans पढ़ेंगे इस protesta की category में protesta जो है वो sexually और asexually दोनों reproduce करते हैं by a process involving cell fusion and zygote formation तो इसमें first category है बच्चो क्राइसोफाइट्स इसमें dye atoms आते हैं और golden algae आती है जिन्हें हम decimates भी कहते हैं fresh water में पाये जाते हैं, microscopic होते हैं, photosynthetic भी होते हैं और इसके आसपास एक silicon wall होती है जिससे इसको एक तरह से protection मिलती है और एक तरह billions of years के तरह यह जब deposit होते जाते हैं seabed पे तो यह diatomaceous earth बना देते हैं और इसको कहां यूज किया रहता है, polishing, filtering of oils, serum इन सब में इसको यूज किया रहता है तो यह diatomaceous earth term आपको बच्चों पता होने चीए, diatoms जादा chief producers in the potions next आदाते हैं हम dino flagellates पे, यह basically marine और photosynthetic होते हैं yellow, green, blue, red कैसे भी हो सकते हैं depending करता है इसमें pigment कौन सी present है जादा तर में दो flagella होता है, एक longitudinal होता है, एक transverse flagella होता है, इसका सबसे best example है red dino flagellate का goniolex और यह क्या करता है, red tide कर देता है, पानी के ओपर ऐसे फैलता है, ऐसे ग्रो करता है, कि पूरी जो tide हो लाल हो जाती है, तो हम उसे red tide का नाम देते हैं, आक्चली वो होती क्यों है, goniolex dino flagellate की वज़ा से और इससे कुछ toxins भी release होते हैं, जिससे marine animals किल हो सकते हैं next category है, uglinoids, uglinoids जो है, उसमें cell wall नहीं होती, उसकी जगा एक protein की rich layer होती है, protein layer होती है, called pellicle, जिससे उसकी body flexible बनती है, इसमें भी flagella होते हैं, photosynthetic होते हैं, मगर जब sunlight नहीं होती, तो heterotrophic भी बन जाते हैं, सबसे best example है, uglina, u for uglinoids, उसी से नाम पढ़ा है, uglina, ठीक है, और ये कुछ इस तरह का, इसका diagram होता है, uglina का, ये देखे, ये flagella है, और ये इसका shoe shape structure है, उसके बाद आ जाता है, slime mold, slime mold, जो है, उसके अंदर basically plasmodium आता है, जो disease causing organisms की category में आता है, तो ये unfavorable condition में sports होते हैं, और favorable conditions में आते ही वो अपने आपको grow, कर लेते हैं, और next है, protozoans, protozoans जातर heterotrophic हैं, predators और parasites दोनों होते हैं, ये देखे, उससे पहले आपको diagram दिखा देती हूँ, dino flagella, uglina, slime mold, paramecium, ये paramecium का structure भी इस तरह का ही होता है, shoe shape का, तो ये देखे, जूते की तरह बना हुआ है, ये आपके ध्यान में होना चाहिए, ये slime mold है, irregular shape है, yuglina मैंने बता दिया है, और ये dino flagellate है, अब protozoans जो है, उसमें भी कुछ सब काटेगरीज उनकी characteristics different है, उसके base पे की गई है, तो four major groups of protozoans है, पहला amoeboid protozoan है, ये amoeba type होते हैं, move कर सकते हैं, और इन में जो movement के लिए, जो organism में उसे cedo poda कहते हैं, cedo means false, podia मतलब feet, false feet, false मतलब सच्ची true feet नहीं है, सिरफ अपने movement के लिए false feet है, और इसमें anti amoeba आ जाता है, amoeba में, जो हमारे pate खराब करता है, disease causing है, next protozoan है flagellated, इसमें flagella होगा, नाम से बता चल रहा है, और इसमें जो एक African sleeping sickness करता है, trypanosoma वो आता है इसमें, उसके बाद आता है ciliated protozone, नाम से पता चल रहा है, इसमें cilia होगा, और इसमें क्या आ जाता है, paramysium, तो यह जो paramysium मैंने आपको दिखाए था, यह देखे, इसके आसपास पूरे body surface पे छोटे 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 बाल होत हैं, यह सारी छोटे छोटे पॉइंस हैं, जो नीट में आते हैं और आगे हम इनी के बार में detail में नीट में पड़ेंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि यह जो वीडियो हम देख रहे हैं, वो आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो, आपको time to time जो पड़ चुके हैं, यह auto traffic नहीं होते हैं, यह mushroom इसका common example है, जो common mushroom हम खाते हैं, उसके बाद जो wheat के उपर rust करता है, पौधे को खराब करता है, पकसीनिया, वो भी फंजाए है, penicillium जिससे antibiotic बनती है, और हमारी bread को खराब कर देता है, वो भी एक फंजाए है, refrigerator में भी ग्रो क कर जाता है, क्यों? क्योंकि इतना यह harsh है, इतना resistant है, कि ठंडा जो temperature है, वो भी इसको रोक नहीं पाता है, ग्रो कैसे करता है, धागों की तरह ग्रो करता है, जिसको हम हाइफे कहते हैं, तो आप कभी अगर bread की उपर fungus ग्रो की हुई देखो तो आपको रेशे रेशे इससे धागे नजर आएंगे, उसको हम हाइफे कहते हैं, और जब हाइफे का जंजाल बन जाता है, तो उसको हम माइसीलियम कहते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रेक्चर है, धागे हैं, इनकी सेल वाल में अभी हमने पढ़ा काइटिन होते हैं, और साथ में पॉली सेक्राइज ह होते हैं, अगर डेड़ मेंटर पे ग्रो करें, तो सेपरोफाइट हैं, लिविंग होस्ट पे ग्रो करें, तो पैरसाइट हैं, अगर симbैयोटिक रिलेशनशिप में ग्रो करें, जैसे की Likens and Mycorrhiza, तो येशे मिवाटिक हैं, ये बहुत important terms हैं, बच्चों, ध्यान में ज़र और सेक्चुल रिप्रदक्शन उस्पोर्स एस्पोर्स और बिसीरियोस्पोर्स से होता है कुनीडिया बेसिकली क्या है जो इसका हाइप वे मरसीलेम उसके एक छोटी सी उपर से डंडी तूट जाए अगर तो वह एक नए फंजाय को बना देती है यह तो यह सारे जो है यह मो एकांथ हम क्या है यह साथ हिताए नंमटल्कुमीड्स का तो उसको हम रहिक है प्लाज्मों गेमी कुक होता है सिल के अंडर का चरी लेक मिटीरियल जब दो न्यूकलियाई फियूस कर जाते पिर तो मियृसिज होती है जिससे की हैप्लॉइड स्पोर बनते है हमेशा मियॉस में हैपलोइड स्पोर बनेंगे आगे हम यह मियोसिस मैटोसिस के चाप्टर में पढ़ेंगे जब फंगस सेक्चुली रिप्रडूस करेगी तो यह दो हैपलोइड हाइफे जो है वो एकठे फ्यूज हो जाएंगे और फिर हेपलोइड चीज क्या बनाएगी डिपलोइड एन प्लस एन क्या बनाएगा तो यह जो टू एन की कंडिशन हैं है इसे हम डाय कैरियौन या डाय कैरियोफेज अफ फंगस कहते हैं खिंग है बच्चो अब इसकी classes है fungus की यह देखिए इस तरह के ratio होते हैं फंजाय के यह diagram दिखाये गए है यह देखिए mucar aspergillus agaricus यह aspergillus है जो microscope में दिखती है और यह mushroom है जो आप अपने खाने में बना के खाते हो अब पहली class क्या है phycomycetus यह decay matter पर basically grow करती है phycomycetus और इसका common example है mucar rhizopas bread पर जो grow करती है इसको हम bread mold भी कहते है और albugo यह mustard पर ग्रो करती है parasitic पन जाए है फिर आता है ascomycetus इसमें penicillium आता है penicillium को deuteromycetes में रखा गया था पर उसकी cell wall मिलने की वज़ा से उसको ascomycetus में डग दिया गया यीस्ट भी ascomycetus में आती है जिसको हम saccharomyces कहते हैं यह सारे scientific terms आपको याद होने चाहिए यह saprophytic होते हैं decomposer parasitic coprophilus होते हैं जो dung पर ग्रो करते हैं saprophytic होते हैं जो decay matter पर ग्रो करते हैं पर डंग के लिए एक अलग scientific term दी गई है इसमें sexual spores पाए गए इसलिए इनको ascomycetus में रखा गया और examples है aspergillus, claviceps, neurospora, neurospora genetic work में भहाँ जादा यूज़ किया जाता है तो यह आपको ध्यान रखना है उसके बाद morals, truffels, यह सारे mushroom की तरह edible है और इनको भी ascomycetus में रखा जाता है पिर आया बैसीडियो मैसिटिस इसमें बैसीडियो में मश्रूम होते है basically ब्रैकेट फंजाए आती है और puff balls आते हैं सॉइल पे ग्रो करते हैं एसेक्चुल स्पोर्स जादा तर नहीं होते वेजिटिटिव रिप्रडक्शन फ्रेग्मेंटेशन से ही होती है इनकी उसके बाद बिसीडिया मतलब जो बेस होती है बिसीडियो मित Schweeth up मतलब ऐक जो बेस होती है बिसीडियota केंगे उसकि इसकी एसको कार्ब केंगे और इसमें एक्जट UM dubl मिन अपता आ दिये है members बन के बाद उस टिलागो जो smut करता है और खक्से निया झो वीट पे रस्ट करता है, यह बिसीडियों में आ जाते हैं, फिर आ गया deuteromycetis, इसको हम imperfect fungi भी कहते हैं, क्योंकि इनकी sexual, जो है, वो stages absent होती है, only asexual and vegetative faces ही known है, sexual stages नहीं है, इसी लिए जो penicillium और aspergillus ते उनको deuteros से asco में shift कर देगे, क्योंकि उनकी sexual stages discover हो गए, और इसक तो यह हो गया आपका fungi, फिर आगया बच्चों kingdom, planting, planting के अंदर आपको पता ही है, plants है, और insectivores plants का नाम भी आपने सुना आगा, जो कीडे खाते हैं, bladderwort और venus fly trap, इनका characteristic ही ऐसा है, कि जो कीडा है, वो इनकी petals को देखके attract हो जाता है, जैसी वो उस पे land करता है, प्लांड का बंदो जाता है, और वो उसको चूस के, उसमें से nitrogen का, जो nutrition है, वो extract कर लेता है, कस्क्यूटा भी एक ऐसी plant है, बेल है, कि जिस पादे पर डालो, उसका सारा nutrition खीच लेती है, तो यह कुछ ऐसे characteristic है, कि plant तो chlorophyll होने के बबजूद, photosynthetic है, पर यह plants heterotrophic है, समझा रहा है plants में दो phases होते है, एक diploid sporophytic stage होती है, और haploid gametophytic stage होती है, यह alternation होती रहती है, इसलिए इसको alternation of generation कहा जाता है, उसके बाद आया kingdom animalia, इनके आगे retails, आगे वाले chapters में, animalia में आपको पता ही है, हेट्रोट्राफिक होते है, cell wall absent होती है, internal storage कैसे होता है, हमारे अंदर glycogen और fat की form में reserve food material होता है, definite shape and size होता है, locomotion होती है, sexual reproduction, embryonic होती है, यह पता है आपको, और कुछ ऐसे हैं, जिनको classification में कहीं जगा नहीं मिली, वो है viruses, varoids, prines and lichens, इनके क्या characteristic है, वायरस तो आपको पता है, borderline पे होता है, outside the body, inactive है, जैसे ही body के अंदर गया, active हो गया, जैसे अभी common जो coronavirus का case condition चल रही है, बाहर handle पे है, तो inactive है, जैसे ही किसी ने handle चुआ, आपके respiratory tract तक पहुंचा active हो गया, disease कर दिया, varoids जो है, वो वायरस से कुछ हट तक different होते हैं, prines के अंदर protein genetic material होता है, और lichens, symbiotic relationship में होते हैं, तो यह characteristics आ आपको इनके पता होना चाहिए, यह देखिए, TMV, एक तरह का virus है, bacteriophage ऐसा virus है, जो bacteria को खाता है, जो कहां पाए जाता है, गंगा के water में, गंगा का पानी bacteria free क्यों है, साफ क्यों है, जो इसमें बहुत सारे bacteriophage है, वाइरस का मतलब poison होता है, सबसे पहले वेनोस्की ने 1892 में इनको discover किया था, उसके बाद M.W. बेजरिंक ने इनको filter किया था, और TMV के अंदर जो tobacco मजैक वाइरस है, उसको discover किया, और क्या नाम दिया, इसको term को contagium vivum fluidum, means infectious living fluid, उसके बाद stainless ने इस पे discovery की और इसने TMV के वाइरस को crystallize किया, और देखा उनके अंदर proteins है, और वाइरस इस क्या है, obligate parasites है, facultative parasite नहीं है, obligate है, obligate मतलब true parasite है, host में जाते ही उसके अंदर grow करना शुरू करतेंगे, वाइरस का genetic material RNA भी हो सकता है, DNA भी हो सकता है, किसी भी वाइरस में बोथ RNA और DNA नहीं होता, वाइरस के अंदर एक nucleo protein होता है, और इसका genetic material infectious होता है, plants को भी infect करता है, animals को भी करता है, अब ये RNA DNA single stranded, double stranded, depend करता है, कैसा हो सकता है, bacteria of fudge अभी मैंने आपको बता है, viruses that infect bacteria, ये usually double stranded DNA वाइरस होता है, इसका जो बाहर का protein coat है, उसे हम capsid कहते हैं, small subunits called capsomias का बना होता है, और ये nucleic acid को protect करता है, helical shape में arranged होते हैं, virus diseases करते हैं, mom, smallpox, herpes, influenza, ये बिमारियों के नाम है, जो वाइरस से होती है, AIDS भी वाइरस से होता है, acquired immunodeficiency syndrome, plants के अंदर leaf की curling करना, yellowing करना, dwarfing, stunted growth, ये कुछ ऐसे characteristics हैं, जो plants में देखे जाते हैं, वाइरोइट को किस ने study किया था, टी ओ डाइनर ने study किया था, ऐसा infectious agent, जो वाइरस से भी smaller है, और इसकी जो disease observe की गई, वो potato spindle tuber disease, observe की गई, इसके अंदर free RNA होता है, protein coat नहीं होता है, जो वाइरस में found होता है, वाइरस में पाया जाता है, इसलिए इसको viroid नाम दिया गया, low molecular weight का वाइरस था, तो ये कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो viroids को वाइरस से differentiate करती है, protein coat नहीं होता, free RNA होता है, prines जो है, protein genetic material होता है, और सबसे common disease जो देखी गई, वो BSC देखी गई, bovine, spongiform, encephalopathy, जो mad cow disease करती है, पागल हो जाती है, cow, और CR Jacob disease in humans होता है, ये analogous variant है, फिर lichens जो symbiotic relationship करता है, किसमें होता है, algae और fungi में, algae पार्ट को phycobind कहते हैं, fungal पार्ट को mycobind कहते हैं, यह आपको याद रखना है, algae की study को phycology कहते हैं, fungus की study को mycology कहते हैं, पहला वाला autotrophic है, फंजाय वाला heterotrophic है, तो algae कैसे symbiosis करती है, खाना देती है फंजाय को, फंजाय उसको shelter and nutrition देता है, तो जैसे होता है न, आप ममी पापा के साथ रह रहे हो, तो आप एक तरह के liken हो, आप उनकी काम में मदद करते हो, वो आपको आपका जीवन चलाने में help करते हैं, तो यहाँ पे भी symbiotic relationship इसी को कहते हैं, mutual तरीके से काम करना, एक दूसरे की help करके, तो इसी के साथ बच्चों, यह chapter finish हो गया, उमीदा आपको यह concept आज का समझ में आ गया होगा, अगली बार next chapter के साथ next video में मिलेंगे, और सんで, बाइबगे, बाइबगे.